Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. So guys, last class में मैंने आपको जो है ये एक्सप्रेशन डेवलप करा दिया था, the derive the expression for the displacement of a particle executing SHM। आज हम क्लास को उसके आगे लेकर के चलेंगे कि एस एच एम इक्वेशन के बाद हमें आगे क्या पढ़ना है। चलिए गाइस, तो देखिए हमने जो लास्ट क्लास में आपको इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़ाई वो मैं एक बार फिर से आपको समराइज़ कर देता हूँ कि हमने क्या-क्या चीज़ें देखी। सबसे पहले हमने देखा कि एक सर्किल में एस एच एम इक्वेशन क्या होता है। तो याद रखिएगा, बहुत सारे बच्चे समझते हैं कि ये एस एच एम इक्वेशन इस एग्जीक्यूटिंग पार्टिकल का था जो यहाँ पे मूव कर रहा था। बिल्कुल नहीं, ये इस पार्टिकल का एस एच एम इक्वेशन नहीं था। ये वाई एक्सिस के अलोंग जो इसकी प्रोजेक्शन बनती है, यहाँ जो इसकी छाया बनती है, ये उसका एस एच एम इक्वेशन था। आप याद कीजिए जो यहाँ पर पॉइंट बन रहे थे, तो स्टार्टिंग यहाँ से हुई थी, अगर वाई एक्सिस में, फिर यहाँ गया प्रोजेक्शन, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, फिर यहाँ गया, और हमने जो वाई एक्सिस में डिस्प्लेसमेंट होता है स्मॉल वाई, वो हमने आपको निकल करके दिया y equal to A sine omega T, A sine omega T. यहाँ पे ए क्या होता है, यहाँ पे ए जो होता है इसका एम्पलीट्यूड होता है, मैक्सिमम एम्पलीट्यूड ए। क्लियर है। ओमेगा क्या होती है, ये जो पार्टिकल मूव कर रहा है, ये जो मूव कर रहा है इसकी एंगुलर वेलोसिटी है, ये इसकी एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा। और टी होता है इंस्टेंटेनियस टाइम, यानी किसी भी समय, किसी भी समय, आपने बोला दो सेकंड पे, तीन सेकंड पे, तो टी जो होता है स्मॉल टी होता है, रैंडम टाइम होता है। अब मैं इसके ग्राफ के बारे में आपको बता देता हूँ कि इसका ग्राफ जो होगा किस तरीके से बनेगा। तो देखिए, हमें ग्राफ जो बनाना है वो डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ बनाना है, वाई डिस्प्लेसमेंट है और वर्सेस टाइम, वर्सेस यहाँ पे थीटा, टाइम को या थीटा ले लीजिए आप, ओके, या इसको आप चलिए इसको आप ले लेते हैं, थीटा ले लेते हैं। तो what is theta, theta is equal to omega T, आपको याद होगा theta is equal to omega T. तो अभी काफ़ी सारी बातें करनी है मेरे को इसके रिगार्डिंग आपसे, तो आराम आराम से लेकर के चलेगा। देखिए क्या होता है, जिस समय आपका थीटा ज़ीरो है, मतलब ये देखिए ये जो लाइन है ना आपकी, ये कम होते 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 इसके ऊपर आ गई है, ये देखिए। So that time you can say theta equal to zero. तो जिस समय थीटा इक्वल टू जीरो रहेगा तो डिस्प्लेसमेंट वाई कितना रहेगा, जीरो रहेगा। तो पहले ये जीरो रहता वाई पे जीरो, फिर इसके बाद में थीटा जैसे 90 डिग्री हो जाएगा तो 90 डिग्री में डिस्प्लेसमेंट आपका कितना हो जाता है, ए, कितना हो जाएगा, ए। ये बढ़ते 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 ये जो वाई एक्सेस है ए के इक्वल हो जाएगा। तो ग्राफ देखना किस तरीके से चलता है, मैं ग्राफ बनाता हूँ। पहले जीरो रहता है, फिर ए पे चला गया, फिर इसके बाद फिर से किस में आ जाता है, जीरो पे, क्योंकि पीछे चलेगा, ये देखिए यहाँ पे आ गया, तो देखो डिस्प्लेसमेंट कम होने लग गया, इधर पे आएगा तो डिस्प्लेसमेंट और कम होगा, बोलो होगा कि नहीं होगा। और फिर पाई यानी कि 180 डिग्री पे फिर से ये देखिए कितना हो गया, जीरो। तो यहाँ पे एंगल कितना है, जीरो है, यहाँ पे एंगल कितना है, पाई, पाई रेडियन मतलब 180 डिग्री, आप जानते होगे, जानते हो ना। फिर इसके बाद देखिए यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट निगेटिव होना शुरू होगा, और थ्री पाई बाई टू यानी पाई, देखिए जीरो पे जीरो, पाई बाई टू पे कितना हो गया, मैक्सिमम हो गया, मैक्सिमम कितना है, ए है, कितना है ये, ए, तो यहाँ पे ए कटेगा, ये एक्सेस के मतलब मैक्सिमम इसका एम्पलीट्यूड ए है। फिर देखो कम होकर के जीरो चला गया, अब कितना जाएगा, थ्री पाई बाई टू पे, देखो ये पाई बाई टू यानी नाइन्टी, ये टू पाई बाई टू यानी कि कितना एट वन एट्टी, और फिर इसके बाद ये थ्री पाई बाई टू, तो थ्री बाई टू पर फिर कितना हो जाएगा, माइनस ए, कितना हो जाएगा, Minus A.
माइनस
So this is, ये जो यहाँ पे जाएगी पोजीशन, ये कितनी होगी? माइनस ए, ओके। और इसके बाद भी थ्री पाई बाई टू, ये कितना है? Three pi by two. And again after this completing, जैसे ही ये कंप्लीट करके फिर ये यहाँ पे आएगा तो देखो ये, ये वैल्यू फिर से देखिए आप इसकी, ये अभी ये है, है ना, फिर इधर है, कम हो रही है वैल्यू, मतलब निगेटिव है तो इन द सेंस आप कहोगे बढ़ रही है, बट जाते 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 फिर इसको जैसे ही टच करेगा, मतलब 360 डिग्री, 360 डिग्री को रेडियन में आप लोग जानते हो ना क्या बोलते हैं, 2 पाई, और 2 पाई पर फिर से डिस्प्लेसमेंट जीरो। ये देखिए ये वन एस एच एम कंप्लीट हो चुका है, एक एस एच एम कितना हो चुका है, एक एस एच एम। क्लियर हो गया। अब इस एस एच एम को एक एस एच एम हो चुका है। वन एस एच एम कंप्लीट करने में जितना टाइम लगता है, one rotation, revolution, one vibration, one oscillation करने में जितना टाइम लगता है बच्चों, उसको हम बोलते हैं वन टाइम पीरियड। क्या बोलते हैं उसको हम? So this is one time period. यहाँ पर एंगल टू पाई है। अब मुझे टाइम पीरियड निकालना है कि इतने में टाइम पीरियड कितना होगा। अब ये ग्राफ अभी आपने किस डोमेन में बनाया है? थीटा डोमेन में। किसमें बनाया है? थीटा डोमेन में। मैं अलग कलर से देखो, मैं इसको जो है ना, मैं इसको आपको अलग कलर से शो कर रहा हूँ, ग्रीन कलर से मैं इस ग्राफ को शो करूंगा और मैं डोमेन चेंज कर दूंगा। अब मैं इस ग्राफ को टाइम डोमेन में, मतलब टाइम के रिस्पेक्ट में बताऊंगा। किसके रिस्पेक्ट में? टाइम के रिस्पेक्ट में। देखो टाइम कैसे निकालूंगा मैं आपके सामने, देखना टाइम कैसे निकलेगा। फॉर्मूला होता है theta is equals to omega T, theta is equal to omega T. So time is equal to हो गया theta upon omega, theta upon omega. और बच्चों ओमेगा की वैल्यू मैंने आपको पढ़ाई थी सर्कुलर मोशन में, omega is equal to angular displacement upon time, तो omega equal to two pi by T. याद है आप लोग को कुछ? Omega equal to two pi by T, ये फॉर्मूला होता है टाइम पीरियड के टर्म्स में ओमेगा का फॉर्मूला। तो यहाँ पे मैं पुट करता हूँ small T equal to theta divided by two pi और अपॉन में टी गया तो ऊपर आ गया। बोलो आ गया कि नहीं आ गया? अब थीटा की वैल्यू पुट करते जाओ, देखना मजा आता जाएगा। सबसे पहले थीटा की वैल्यू कितनी है? जीरो है। कितनी है? जीरो। तो ये लो, तुम्हारे लिए और सरल कर दिया। यहाँ पे टी लिखता हूँ, ना ना उल्टा बोल गया मैं, यहाँ पे मुझे थीटा लिखना पड़ेगा और मुझे बदले में टी मिलेगा। तो सबसे पहले थीटा की वैल्यू कितने डिग्री बोलो? जीरो। तो जीरो से जो टकराएगा खुद जीरो हो जाएगा, तो टाइम पीरियड भी कितना हो गया? जीरो। तो देखो ग्रीन कलर से लिख रहा हूँ, पहला कितना हो गया? जीरो हो गया। बोलो ठीक है ना। अगला, अब देखो वैसे खुद समझ रहे होगे कि यहाँ से चल करके एक टाइम पीरियड कंप्लीट होगा, तो यहाँ पे टाइम जीरो था तो नीचे चल के आएगा तो कितना हो जाएगा? टी। ओके, यहाँ ये टी है, ये टी का आधा हो जाएगा, तो यहाँ पे टाइम कितना हो जाएगा बोलो? टी बाई टू होगा। और ये टी का वन फोर्थ हो जाएगा, एक चौथाई जिसको बोलते हैं अपन लोग हिंदी में, तो ये हो जाएगा टी बाई फोर, ये हो जाएगा टू टी बाई फोर। क्या हो जाएगा? Two T by four. Two T by four भाई साहब टी बाई टू ही होता है, समझ गए ना। यहाँ पर टाइम कितना निकलेगा? थ्री टी बाई फोर, और ये हो जाएगा four T by four. Four T by four को टी ही तो बोलते हैं, बोलते हैं कि नहीं बोलते? तो four T by four T ही हो जाएगा। अब देखो मैं आपको इस फॉर्मूले से निकलवाता हूँ। देखिए यहाँ पर टाइम कितना निकलेगा? टी बाई फोर निकलेगा इस जगह पर। देखो एंगल कितना है? पाई बाई टू है। कितना एंगल?
Five by
रखो यहाँ पे। T is equal to theta की जगह पाई बाई टू, थीटा की जगह कितना? पाई बाई टू, नीचे बेटा कितना है? टू पाई है कि नहीं है? नीचे कितना है?
Two pi
to पाई। ये वाला ये यहाँ थीटा की जगह पाई बाई टू ये रख दिया, इधर टू पाई रख दिया, यहाँ पे टी। बोलो हाँ या ना? तो पाई से पाई क्या हो गया? कैंसिल। बोलो आंसर कितना आ गया? टी बाई फोर। तो ये देखो यहाँ पर जो टाइम बनेगा बोलो कितना होगा? टी बाई फोर। यहाँ पर जो टाइम बनेगा बोलो कितना होगा? टी बाई टू। कितना होगा टाइम?
T by
T by two. समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? यहाँ पर जो आपको टाइम मिलेगा वो टी बाई टू मिलेगा। कैसे मिलेगा देख लो फिर से यहाँ वाला फॉर्मूला। तो टी का फॉर्मूला कितना है बोलो? Theta capital T upon two pi, यही है ना फॉर्मूला। तो थीटा की जगह मैं क्या रख रहा हूँ यहाँ पे बेटा? पाई। कितना रखूंगा? पाई। दिख रहा है कि नहीं दिख रहा? क्लियर है ना? तो यहाँ पे थीटा की जगह पाई रख दूंगा, तो यहाँ पे pi into capital T upon two pi. भाई साहब पाई से पाई क्या हो गया? कैंसिल। कितना आ गया बोलो? टी बाई टू। तो यहाँ मैं लिखते जा रहा हूँ, चलो थीटा एंगल पे कितना हो गया? थी जीरो पे जीरो हो गया। फिर तुमने बोला पाई बाई टू पे, पाई बाई टू पे कितना हो गया था? T by four, T by four, T by four पहला आया। फिर इसके बाद पाई एंगल पे कितना हो गया बोलो? टी बाई टू। तो ये पाई एंगल पे कितना हो गया? टी बाई टू, ठीक है ना। फिर इसके बाद थ्री पाई बाई टू इस एंगल पे कितना हो जाएगा बोलिए? थ्री टी बाई फोर। कितना हो जाएगा?
three T by
Three T by four by time चौथाई टाइम का एक तिहाई, तीन बारह पार्ट। और इसके बाद यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा तो कितना हो जाएगा? टी हो जाएगा। कितना हो जाएगा? टी। मतलब वन कंप्लीट साइकिल में इसने टाइम पीरियड अपना कंप्लीट कर लिया। तो बच्चों मैंने आपको क्या सिखाया? मैंने यहाँ पर आपको ग्राफ को दो फॉर्म में लिखना सिखाया। एक, आप अपने ग्राफ के डिस्प्लेसमेंट वर्सेस थीटा लिख सकते हो, डिस्प्लेसमेंट वर्सेस थीटा, तो आपका ग्राफ उस तरीके से चलेगा। बट यहाँ पे थीटा की वैल्यू रहेगी, ये जीरो रहेगा, ये पाई रहेगा, ये टू पाई रहेगा। बोलो हाँ, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? और दूसरा, आप अपना जो ग्राफ बना सकते हो ना, वो डिस्प्लेसमेंट वर्सेस टाइम बना सकते हो। क्या बना सकते हो? Displacement versus time. तो ये देखिए डिस्प्लेसमेंट है आपका y, और y की मैक्सिमम वैल्यू प्लस है और मिनिमम वैल्यू कितनी?
minus
माइनस है। समझ में आ गया? बट आपका टाइम रहेगा तो ध्यान रखना, ये कंप्लीट टाइम को बोलते हैं वन टाइम पीरियड। तो यहाँ तक आएगा कैपिटल टी। क्या आएगा?
capital
कैपिटल टी। फिर आगे देखो ये चला और ये चला, बोलो यहाँ पे कितना टाइम बनेगा? Two T. फिर ऐसे चला, ये चला, कितना आएगा? Three T. आ गया समझ में ना? मतलब कितनी वेव ट्रेवल हो गई? ये एक वेव, ये दूसरी वेव और ये तीसरी वेव। क्लियर हो गया? ये ये टाइम के टर्म्स में है। अब टाइम के टर्म्स में तो आप एडजस्टमेंट कर लो भाई, यहाँ से यहाँ तक टी है तो ये बीच वाला कितना होगा? टी बाई टू, आधा हो गया ना, क्लियर हो गया ना, टी बाई टू।
yes sir
और इसका भी आधा कितना होगा? टी बाई फोर। क्लियर हो गया ना? तो इस तरीके से आप अपने ग्राफ को बना सकते हो। ये टाइम डोमेन में इसको बोलते हैं, जब टाइम में लिखते हो तो उसको बोलते हैं टाइम डोमेन। क्या बोलते हैं इसको?
time domain
हाँ, कि हम अपने ग्राफ को टाइम डोमेन में बात कर रहे हैं। किसमें बात कर रहे हैं? टाइम डोमेन में। जैसे कोई ऑलराउंडर जब बैटिंग कर रहा होता तो हम उसका बैटिंग डोमेन देखते हैं, और जब वो बॉलिंग कर रहा होता तो उसका बॉलिंग डोमेन देखते हैं, है ना। जैसे रविंद्र जडेजा जब बैटिंग कर रहा होता तो उसके बैटिंग के स्टैटिस्टिक्स लिख करके आते हैं कि इतने एवरेज है, इतनी इसकी इनिंग है। ये नहीं कि उसके बैटिंग करते टाइम लिख करके आ जाए कि ये इतने ओवर डाला है, इतनी इकोनॉमी चल रही है, ऐसे नहीं। हाँ, जब वो बॉलिंग करता तो बॉलिंग की डोमेन लिख करके आती है। है इंसान एक ही। तो इसी तरीके से यहाँ पर अभी ये टाइम डोमेन है, ये टाइम डोमेन की बात चल रही है, और ये कौन सा डोमेन है? एंगल डोमेन। कौन सा डोमेन है?
एंगल डोमेन, है ना। तो दोनों हैं एक ही चीज़, मतलब अलग-अलग तरीके नज़रिए इनको देखने के। तो बच्चों ये दो इक्वेशन मैंने आपको मेनली आपको बताए कि दो इक्वेशन मैंने बताए थे। कैसे बताए थे दोनों इक्वेशन? अगर आपकी डिस्प्लेसमेंट जीरो से स्टार्ट हो रही है, जैसे y की डिस्प्लेसमेंट जीरो से स्टार्ट हुई थी, जीरो से फिर कहाँ गया था, प्लस ए गया था, फिर नीचे खसक करके आया था, फिर नीचे गया था, ऐसे, समझ गए ना। मतलब इस तरीके से वाइब्रेशन होगा। ये जीरो पे है, mm, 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 देखो एक चक्कर पूरा हो गया ना, ये वाइब्रेशन। अब मैं अलग-अलग इसलिए बना रहा हूँ कि आपको समझ में आए। तो स्टार्ट कहाँ से हुआ, सेंटर से हुआ। कहाँ से हुआ है, Centre से।
Center.
बेटा जो सेंटर होता है ना फिजिक्स में, उसका नाम होता है मीन पोजीशन। क्या नाम होता है, Mean position.
Mean position.
Physics में सेंटर को क्या बोलते हैं, Mean position, जहां पर मतलब सेंटर हुआ करता है, जीरो हुआ करता है, डिस्प्लेसमेंट जहां पे जीरो होता है।
Mean position.
से मीन पोजीशन का मतलब displacement equal to zero, displacement equal to zero.
Zero.
तो इस सिचुएशन के लिए जो आपका इक्वेशन बनेगी एस एच एम की, वो बनेगी y equal to A sine omega t, y equal to A sine omega t.
Omega.
Clear हो गया। बट यदि आप कहो कि सर हमारा ग्राफ यहां से शुरू हो रहा है, इसको बोलते हैं बेटा एक्सट्रीम पोजीशन। क्या बोलते हैं इसको, Extreme position.
Extreme position.
इसको बोलते हैं प्लस ए और इसको बोलते हैं minus ए।
Minus
तो इन केस अगर आपका ग्राफ प्लस ए से शुरू हो रहा है, तो आपका यदि ग्राफ आपका यहाँ से शुरू हो रहा है, मतलब आपने यदि ग्राफ यहाँ से स्टार्ट किया तो आपने बॉडी को छोड़ा तो ये नीचे गई, बोलो हाँ है ना, बीच में कहीं मीन पोजीशन पड़ी होगी, ये फिर इससे भी नीचे आएगी और फिर ऊपर आएगी और सबसे ऊपर आएगी, आ गया। तो ये एक रोटेशन कंप्लीट। तो यदि आपका ग्राफ यहाँ से शुरू होगा तो आपका जो इक्वेशन लिखा जाएगा वो बनेगा y equal to A cos omega t.
T.
समझ में आ गया, y equal to ए। अगर आप नीचे से स्टार्ट कर रहे हैं तो a की जगह माइनस ए, तो y equal to minus A cos omega t. बोलो क्लियर हो गया। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी पड़ेंगी, जब आप न्यूमेरिकल करेंगे तब आपको ये स्पेशली याद रखना पड़ेगा। तो अभी तो हमने भाई एस एच एम इक्वेशन ये पढ़ा दिया है, ये क्वेश्चन नंबर फाइव जो आपके सामने दिख रहा है ये हमने कंप्लीट कर दिया question number five. Question number five के बाद जो अगला काम आता है वो है वेलोसिटी का। अगला जो काम है क्वेश्चन नंबर फाइव के बाद वो वेलोसिटी का है कि वेलोसिटी क्या हुआ करती है। तो कल हमने आपको इसके बाद में इसकी वेलोसिटी भी निकलवा दी थी और वेलोसिटी का फॉर्मूला हमारे पास ये आ गया था, v is equal to omega under root A square minus y square.
Y
बोलिए बनता ना आप लोगों से, ये जो फॉर्मूला है वेलोसिटी का, v equal to A under root omega under root A के अंदर A square minus Y square. तो बच्चों ये वेलोसिटी होती है, एक बार मैं फिर से लिख देता हूँ आपके लिए कि velocity during S H M, V velocity is equals to कितना आया था, A under root, hmm, A under root A, sorry omega under root है, not a under root नहीं है, this is equals to omega under root A square minus Y square, omega under root A square minus Y square. भाई ए क्या होता है, ए होता है आपका मैक्सिमम वैल्यू ऑफ डिस्प्लेसमेंट, जिसको एम्पलीट्यूड बोलते हैं। ए क्या बोलते हैं, एम्पलीट्यूड, और वाई क्या है, डिस्प्लेसमेंट है। वाई क्या है, Displacement है।
Displacement.
तो ये फॉर्मूला है आपका एस एच एम के दौरान होने वाली वेलोसिटी का, एस एच एम के दौरान होने वाली वेलोसिटी का, ठीक है ना। अब आप देख रहे हैं वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगी, वेलोसिटी मैक्सिमम तब होगी जिस समय y zero होगा। y क्या होगा, Zero.
Zero.
भाई है ना? तुम्हारे जेब में पैसे ज़्यादा कब होंगे? जब खर्चा कम होगा। ये खर्चा है क्योंकि ये माइनस हो रहा। तो जो चीज़ जो चीज़ अगर खर्चे कम होंगे तो तुम्हारी जेब में चीज़ें ज़्यादा होंगी, क्योंकि ए से माइनस होना है। तो वेलोसिटी मैक्सिमम होने के लिए वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगी? जब eight at A y equals to कितना? ज़ीरो। जिस समय डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होगा, जिस समय डिस्प्लेसमेंट क्या होगा? ज़ीरो, उस समय आपका वेलोसिटी मैक्सिमम होगी। तो चलिए मैं निकालता हूँ velocity maximum, v max is equals to omega बाहर रहेगा, under root A square minus displacement zero का स्क्वायर हो गया, तो ये बन गया ओमेगा और under root A square A ही होगा, तो आंसर आएगा ए ओमेगा। क्या आएगा?
A omega
ए ओमेगा। समझ में आ गया ना? मतलब जिस समय डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो होता है उस समय वेलोसिटी सबसे ज़्यादा हुआ करती है। क्लियर हो ना? तो यदि मैं ग्राफ की बात करूँ तो वेलोसिटी सबसे ज़्यादा कब होगी? ये देखिए वेलोसिटी ज़्यादा कब होगी, मैं मैक्सिमम पॉइंट लिख रहा हूँ वेलोसिटी के। तो देखिए डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो कहाँ पे हो रहा था? यहाँ पे, फिर यहाँ पे, फिर यहाँ पे। याद करिए ये वाई था ना, तो y की वैल्यू ज़ीरो कहाँ पे हो रही है?
Yes sir.
इस जगह पर, इस जगह पर, इस जगह पर, इस जगह पर। तो ये जो पॉइंट दिख रहे हैं यहाँ पर आपको वेलोसिटी सबसे ज़्यादा मिलेगी। इस पॉइंट पर जो वेलोसिटी निकलेगी v equal to कितनी होगी? ए ओमेगा। कितनी निकलेगी?
A omega
A omega.
Yes.
Clear हो गया? वेलोसिटी इस पॉइंट पर कितनी निकलेगी? ए ओमेगा। अब मिनिमम वेलोसिटी कितनी निकलेगी? जिस समय डिस्प्लेसमेंट सबसे ज़्यादा है। तो y की वैल्यू आप a ले लीजिए, y की वैल्यू चाहे आप प्लस a ले लें चाहे माइनस a ले लें। तो देख लीजिए v equal to omega, sorry v is equals to omega under root A square minus a की, y की जगह कितना आएगा? A, क्योंकि y यहाँ पर इन पॉइंट पर y किसके इक्वल है? A के इक्वल है। किसके इक्वल है? A के इक्वल। तो a square minus a square, a में से a cancel हो गया, बोलो कितना हो गया?
Zero.
मतलब ये जो पॉइंट है जिन पर एम एम डिस्प्लेसमेंट मैक्सिमम है, इस समय पे वेलोसिटी कितनी है?
Zero.
Zero. बोलिए यहाँ पे भी वेलोसिटी कितनी होगी? ज़ीरो। बोलिए यहाँ पे भी वेलोसिटी कितनी होगी?
Zero.
Zero. मतलब डिस्प्लेसमेंट जिस समय मैक्सिमम होता है उस समय वेलोसिटी कितनी होती है? ज़ीरो। एक छोटे से एक्सप्लेनेशन से आपको समझा देता हूँ। ये देखिए आपके पास में कोई स्प्रिंग लटकी हुई है, समझ गए ना? आपने इस पे मास लटका दिया, क्या लटका दिया? मास। और मास लटका करके इसको खींच दिया, जर्क दे दिया, समझ गए ना? तो अब इस स्प्रिंग की हालत क्या होगी? देखो ये जाएगी नीचे तक, बोलो हाँ है ना, आएगी नीचे तक, और फिर इसके बाद ये ऊपर जाएगी। कहाँ जाएगी? ऊपर, नीचे ऊपर, टर टर करेगी कि नहीं करेगी? अब देखो ये इसकी मीन पोजीशन थी जहाँ से ये चली थी, ये मीन पोजीशन थी। मीन पोजीशन मतलब x equal to zero, x equal to zero, और x equal to zero से ये सबसे नीचे गई। इस पोजीशन को मैं बोलूंगा x equal to plus A. क्या बोलूंगा? x equal to plus A. तो हिसाब लगाओ कि जिस समय ये सबसे नीचे होगी उस समय इसकी वेलोसिटी कितनी रही होगी? ज़ीरो, क्योंकि ये नीचे आकर के रुक जाती है, बोलो हाँ है ना। फिर ये वापस जाती है, फिर ये वापस जाएगी और वापस जा करके स्प्रिंग को सिकोड़ देगी, सिकोड़ देगी ना कि नहीं सिकोड़ेगी बताओ?
Yes sir.
तो ऊपर जाएगी, ये देखो ये मीन पोजीशन है इसकी x equal to zero, और फिर ये ऊपर जा करके सिमट गई, तो ऊपर का जो डिस्प्लेसमेंट होगा वो होगा x equal to कितना? माइनस ए। यहाँ पर भी ये नीचे तक जाएगी और फिर सबसे ऊपर तक जाएगी, यहाँ पर भी जा करके रुक जाएगी, तो यहाँ पर भी v equal to कितना होगा? ज़ीरो। इसलिए इनको बोलते हैं एक्सट्रीम। क्या बोलते हैं?
Extreme.
मतलब एक्सट्रीम पॉइंट पर जो वेलोसिटी क्या होती है? ज़ीरो होती है, है ना।
क्लियर हो गया ना? और इस पॉइंट पर वेलोसिटी क्या होगी? सबसे ज़्यादा होगी। क्या होगी इस पॉइंट पर वेलोसिटी सबसे ज़्यादा?
ज़्यादा।
जो होगी ए ओमेगा। आ गई बात समझ में ना? तो I hope it is clear. जो आपका वेलोसिटी का डेरिवेशन विद केस था, केस वन केस टू, ये आपका क्लियर हो गया। बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं एक्सेलरेशन का डेरिवेशन। क्या पढ़ने वाले हैं?
Accelerate.
Acceleration का। एसएचएम में एक्सेलरेशन का डेरिवेशन बहुत आता है एग्जाम में, तो आज हम पढ़ने वाले हैं derivation for acceleration in SHM. Derivation for acceleration, ठीक है, डेरिवेशन फॉर Acceleration.
Accelerate.
चलिए एक्सेलरेशन का हम डेरिवेशन करते हैं। देखिए कैसे कर, थोड़ी सी तरफ आ जाओ, है ना, कैसे करेंगे। देखिए एक्सेलरेशन का डेरिवेशन हमारे पास, अपने पास वही इक्वेशन है भाई कि y is equals to A sine omega t। ये मेरे पास एसएचएम का क्या इक्वेशन है, डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है। क्या है? डिस्प्लेसमेंट। तो सबसे पहले मैं वेलोसिटी निकालता हूँ, तो पूरी दुनिया जानती कि वेलोसिटी भैया होती है rate of change of displacement, बोले तो d y by d t, d t time के साथ भाई साहब इंजेक्शन लग रहा है डी बाई डी टी का, किसके ऊपर? वाई के ऊपर। वाई क्या है? ए साइन ओमेगा टी। बोलो जी हाँ या ना?
Yes sir.
Y equal to A sine omega t, clear बात है ना?
T A बाहर आ जाएगा।
तो यहाँ पे ए कांस्टेंट है, ए बाहर आ गया, डी बाई डी टी को झेलने के लिए तैयार है कौन? साइन ओमेगा।
साइन ओमेगा टी
स्वागत है साइन ओमेगा टी का। अब मैंने आपको बताया था ए बाहर हो चुका है, sine omega, sine omega t का जो टी के साथ चिपका होता है उसको बाहर ले लो, और एज यूजुअल साइन का होता है कॉस, तो कॉस ओमेगा टी हो गया इसका derivation.
omega बाहर आ जाएगा।
This is velocity, v is equal to A omega, तो velocity equal to A omega cos omega t, ये हो गया।
T
बट हम इससे संतुष्ट नहीं, हमको तो चाहिए क्या? एक्सेलरेशन। तो फिर से जड़ दिया है a equals to d v by d t, फिर से हमने डिफरेंशिएशन कर दिया, समझ गए ना? तो वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन कर दिया, तो डी बाई डी टी अब अप्लाई होगा किस पे? A omega cos omega t होगा। अब इस बार दो कांस्टेंट है, ए भी कांस्टेंट है और ओमेगा भी कांस्टेंट है, तो भैया ए ओमेगा आ गया सम्मान के साथ बाहर, अंदर बचेगा d by d t cos omega t। बोलिए जी यस और नो। कॉस ओमेगा टी का फिर से डेरिवेटिव डिफरेंशिएशन होगा, कॉस का होता है माइनस साइन, क्या होता है?
Minus
माइनस साइन, बट ओमेगा चिपका है टी के साथ, है ना, तो टी अपना वेरिएबल है तो उसको बाहर कर लो, एक ओमेगा बाहर आया। अब निपटेंगे अपन, कॉस ओमेगा टी का क्या होगा? बोलिए minus sine omega t, minus sine omega t.
omega
क्यों होगा? क्योंकि d by d x of cos x का जो फॉर्मूला होता है that is equal to minus sine x, तो कॉस ओमेगा टी का हो गया। तो ये क्या बन गया? माइनस साइन को बाहर लाइए, minus A omega square sine omega t. बोलो क्लियर हो गया? क्योंकि omega into omega a square, तो ये हो गया भाई साहब आपका एक्सेलरेशन। क्या हो गया?
accelerate.
एक्सेलरेशन। कैसा एक्सेलरेशन है? टाइम वेरिंग, मतलब टाइम के साथ acceleration with, with time, time domain का एक्सेलरेशन आ चुका है minus A omega square sine omega t, मतलब टाइम के साथ एक्सेलरेशन इस तरीके से बदलेगा। एक बार फिर से लिखता हूं, acceleration is equal to A omega square sine omega t. बोलिए क्लियर है?
साइन ओमेगा हाँ माइनस भूल गया था, ये हो गया minus A omega square sine omega t. Clear है? अब ये देखिए, यहाँ थोड़ा सा मैं हेर फेर करूँगा, मैनिपुलेशन करूँगा थोड़ा सा, तो माइनस को यहाँ जिंदाबाद कर दिया, ओमेगा स्क्वायर को किनारे लगा दिया और ए को अंदर भेज दिया, ए साइन ओमेगा टी। दिख गया जी?
Yes.
और ए साइन ओमेगा टी क्या था? वाई था, y equal to A sine omega t, कुछ याद है? Y equal to A sine omega t, तो A is equals to minus omega square y, minus omega square y।
Y.
ये देखिए, तो ये क्या बता रहा है भाई साहब? ये माइनस ओमेगा, माइनस साइन क्या बता रहा है? माइनस साइन ये नहीं बता रहा कि एक्सेलरेशन निगेटिव है। माइनस साइन की भावनाओं को समझो, है ना। ए को बाहर करो, ओमेगा स्क्वायर को साइड लगाओ और वाई को नीचे लेकर के आ जाओ साइड में। तो देखो ओमेगा तो कांस्टेंट है, ओमेगा क्या है? कांस्टेंट है, एंगुलर वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो जो चीज़ कांस्टेंट होती है उसको गायब करो तो प्रोपोर्शनल आ जाता है। तो A proportional to minus y, A proportional to minus y.
Minus
ये तो ये तो इसका डेरिवेशन है एक्सेलरेशन का, बहुत काम की चीज़ है, सारे न्यूमेरिकल इससे होंगे, बट फीलिंग को समझो। ये कह रहा है कि एक्सेलरेशन डिस्प्लेसमेंट के निगेटिव होगा, एक्सेलरेशन जो होगा डिस्प्लेसमेंट के निगेटिव।
negative.
अगर डिस्प्लेसमेंट नीचे जाएगी तो एक्सेलरेशन कहाँ जाएगा? ऊपर, समझ गए ना। और जहाँ एक्सेलरेशन चलता वहीं तो फोर्स चलता है, समझ गए ना। मतलब एक्सेलरेशन अगर नीचे है तो डिस्प्लेसमेंट कहाँ होगी? ऊपर। और जहाँ एक्सेलरेशन है वहीं कौन है? फोर्स। क्यों? क्योंकि फोर्स तो एक्सेलरेशन की भाषा बोलता है, force equal to mass into acceleration.
Acceleration.
बोलो हाँ है ना।
Yes sir.
जहाँ झटका लगेगा वहीं तो दम लगेगा। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया ना? तो जहाँ एक्सेलरेशन है वहीं फोर्स है, मतलब एक्सेलरेशन और फोर्स एक डायरेक्शन में लगेंगे और डिस्प्लेसमेंट दूसरी डायरेक्शन में लगेंगे। बोलो जी यस और नो। अब आप देख लो, देख लीजिए यदि आपको देखना है तो। ये स्प्रिंग है भाई साहब, बोलो हाँ है ना। आपने इस स्प्रिंग में जैसे वेट लगाया था तो स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट कहाँ हुआ था? नीचे। कहाँ हुआ था?
नीचे।
नीचे हुआ था स्प्रिंग का डिस्प्लेसमेंट इस मास की वजह से। बोलिए हाँ है ना। मगर स्प्रिंग फिर इसको स्ट्रेच करके ऊपर की तरफ आएगी, बोलिए ऐसा नो। और स्प्रिंग को जितना नीचे आप खींचोगे, मतलब इसका डिस्प्लेसमेंट नीचे जितना ज़्यादा बढ़ता जाएगा, ऊपर की तरफ फोर्स उतना ही बढ़ता जाएगा। हाँ या ना? किसी स्प्रिंग को आप जितनी जोर से दबाते हो वो उतनी उल्टे ताकत से आपको फेंकती कि नहीं फेंकती है?
Yes sir.
फेंकती है ना?
Yes sir.
यस। तो मतलब जितना ज़्यादा डिस्प्लेसमेंट होगा उतना ज़्यादा फोर्स लगेगा, और फोर्स मतलब एक्सेलरेशन, फोर्स जहां लगेगा वहीं एक्सेलरेशन भी लगेगा। बोलो हाँ है ना?
Yes sir.
और अपोजिट डायरेक्शन में है तो opposite direction A is proportional to minus y, A is proportional to minus y.
Minus.
बोलो फीलिंग पकड़ में आई? मतलब एक्सेलरेशन जो होगा वो डिस्प्लेसमेंट के निगेटिवली प्रोपोर्शनल होगा। क्या होगा? निगेटिवली प्रोपोर्शनल। इस निगेटिव का मतलब ये नहीं कि एक्सेलरेशन निगेटिव है, इस निगेटिव का मतलब ये नहीं कि डायरेक्शन डिस्प्लेसमेंट निगेटिव है, इस निगेटिव का मतलब है तुम सीधे चलोगे तो मैं उल्टा चलूंगा, तुम उल्टे चलोगे तो मैं सीधा चलूंगा। समझ गए ना?
Yes sir.
हम दोनों एक दूसरे को नहीं देखेंगे, एक दूसरे को उल्टे ही काम करेंगे। समझ गए जी?
तो मेन फॉर्मूला जो है बेटा वो ये है, A equal to minus omega square Y, ठीक है ना। तो आइए देखते हैं क्या पढ़ा हमने। हमने पढ़ा acceleration is equal to minus omega square Y. अब मैक्सिमम मिनिमम की बात कर लेते हैं। When y equal to zero, y equal to zero, y equal to zero मतलब मीन पोजीशन। कौन सा पोजीशन?
Mean
mean position. तो भैया जिस समय y equal to zero होगा तो एक्सेलरेशन जो हो जाएगा मिनिमम हो जाएगा। कितना हो जाएगा?
minimum.
Minimum, क्योंकि a equal to हो जाएगा minus omega square into zero, answer आया खल्लास जीरो। समझ में आ गया?
Yes sir.
मतलब मिनिमम एक्सेलरेशन क्या होता है भाई साहब? जीरो होता है। क्या होता है?
Zero.
और कहां पर लगता है? मीन पोजीशन पे। कहां पर लगता है?
Mean position.
Mean position पे। आई बात समझ में ना?
Yes sir.
कहां पर लगेगा? मीन पोजीशन पे। मतलब यदि ये कटोरा ले रखा है आपने, इसमें एक मोती ट्रेवल कर रहा है, ये इसमें इसका मोती का प्लस ए है, ओके, वैसे इस वाले को माइनस ए लिया जाता है, लेफ्ट में है, और इस मोती का मैक्सिमम प्लस ए है। समझ में आ गया ना? ये maximum magnitude plus minimum minus, ये कितना?
Yes sir.
प्लस ए, और बीच में y equal to zero, बीच में y equal to Zero, तो यहां पर एक्सेलरेशन कितना होगा?
Zero.
जीरो।
Zero.
इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन कितना होगा?
Zero.
Zero. समझ में आ गए? और इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन मैक्सिमम होगा, क्योंकि इस पॉइंट पर इसको जोरदार बुलावा आएगा, ओए नीचे आओ नीचे आओ, कहाँ चढ़ गए हो, है ना, क्योंकि उस पर फोर्स भी ज्यादातर होगा। होगा कि नहीं होगा?
Hmm.
क्लियर हो गया ना? इस पॉइंट पर मैक्सिमम जोर से इसको बुलाया जाएगा कि अरे जल्दी आओ, इधर भी बुलाया जाएगा, ओए जल्दी आओ नीचे आओ, और यहां पर इसको ना ये बुलाएगा ना ये बुलाएगा, भैया तुम तो यहीं रहो, है ना, मगर वो अपने मोमेंटम के कारण वहां पर चढ़ जाता है।
Yes sir.
क्लियर हो गया ना? और फिर धीरे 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 करते करते वहीं नीचे गिर जाता मोती। समझ गए?
Yes.
क्योंकि वहां पर एक्सेलरेशन जीरो। तो मैं मैक्सिमम की बात कर रहा हूं, तो भैया मैक्स लेकर ए मैक्सिमम, ए बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई।
Maximum.
देखो भाई साहब इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन कितना है? ए। कितना है?
A.
ए। तो यहां पर इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन हो जाएगा, यहां लिख देता हूं माइनस ओमेगा स्क्वायर ए। क्या हो जाएगा? माइनस ओमेगा स्क्वायर ए।
A.
और इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन निगेटिव निगेटिव पॉजिटिव हो जाएगा, तो इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन हो जाएगा Omega square ए।
Omega square A.
कितना हो जाएगा?
Omega square.
Omega square ए। तो एक शब्दों में यदि मुझसे कोई पूछे कि एक्सेलरेशन कितना होता है, तो A maximum is equal to plus minus दोनों ओमेगा स्क्वायर
A.
ए। क्लियर आ गया? और किन पॉइंट पर होगा? एक्सट्रीम पॉइंट पर। किन पॉइंट पर होगा?
Extreme.
Extreme point पर। क्लियर ना?
Yes sir.
भैया आप खुद ही सोचो कि आप अपने पैरों में स्केटिंग शूज पहने हुए हो और आप ऐसे इस जगह पर चल रहे हो, ऐसे चल करके यहाँ पहुंच गए। बोलो हाँ है ना? है ना? आप पर गजब का फोर्स लगेगा पीछे की तरफ, लगेगा कि नहीं लगेगा? मतलब इस पॉइंट पर एक्सेलरेशन बहुत ज़्यादा है, क्योंकि force is proportional to acceleration होता ही है भैया, force equal to M A.
Yes sir.
समझ गए ना? तू जैसा मैं वैसा, तुम बढ़ोगे मैं बढ़ूंगा, तुम घटोगे मैं घटूंगा, क्योंकि हम दोनों एक दूसरे के साथ ही प्रोपोर्शनल हैं। बोलो क्लियर हो गया ना?
Yes sir.
समझ में आया कि नहीं आया? चलिए, तो ये हो गया फोर्स is proportional की बात। ये मैंने आपको एक्सेलरेशन के बारे में भी सारी जानकारी बता दी है, बहुत बढ़िया तरीके से मैंने बता दिया। अब मैं निकालता हूं टाइम पीरियड।
of S H M, time period of S H M. अगला derivation, time period of simple harmonic motion, ठीक है ना। सिंपल हार्मोनिक मोशन में टाइम पीरियड कितना हुआ करता है दोस्तों, ये मैं निकालने जा रहा हूं। देखिए कैसे निकलेगा। हमारे पास जो फार्मूला है y is equal to, ना ना एक्सेलरेशन लगेगा, a is equal to omega square y, omega square y.
Y
अब आप कहेंगे सर निगेटिव क्यों नहीं ले रहे हो? भैया अब बात फीलिंग की नहीं हो रही है, अब तो डेरिवेशन किया जा रहा है, अब बात फीलिंग की नहीं है।
नहीं
अब हमको जो ये चाहिए कि फोर्स कितना लगा, ये नहीं पूछ रहे हम कहाँ लगा, एक्सेलरेशन कितना लगा, एक्सेलरेशन कितना लगा, किसके आगे लगा, किसके पीछे लगा, इस चीज़ की चर्चा नहीं हो रही।
कितना लगा
हमने बोला इतन, इतना लगा, कितना लगा ये, तो a equal to omega square y, clear है ना। A क्या है? एक्सेलरेशन, a क्या है? एक्सेलरेशन, y क्या है? डिस्प्लेसमेंट, ओमेगा क्या है? एंगुलर वेलोसिटी, जो कि कांस्टेंट होती है, Fix रहेगी।
Yes.
तो यहां से मैं लिख सकता हूं कि भैया omega square equal to a upon y, omega square equal to a upon y, बोलो पक्की बात है ना।
Y
Yes.
Omega square equal to a upon y, तो omega is equal to under root a by y, बोलो क्लियर है।
Yes.
Omega equal to under root a by y, और ओमेगा की वैल्यू होती है two pi by T, omega की वैल्यू होती है
Y.
two pi by
Two pi by T.
T is equal to under root a upon
Y.
Y yes
y, clear. पलट लो मजा आ जाएगा, तो टी ऊपर और टू पाई नीचे is equals to under root a upon कितना Y, clear है।
Y. Yes.
T को इधर जान दो, टी को इधर जान, पहले टू पाई को इधर जान दो, two pi under root a upon y.
Y
ये लीजिए जनाब, ये बन चुका है आपका time period of S H M, time period of S H M.
S
तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है टू पाई रूट के अंदर ए मतलब होता है एम्पलीट्यूड, ए मतलब
Amplitude.
amplitude
amplitude, amplitude यहाँ पे है कि एक्सेलरेशन हुआ, एक्सेलरेशन हुआ भाई, ये Amplitude वाला ए नहीं है, इसीलिए मैं Capital बनाता हूँ कि कंफ्यूज ना हो, है ना।
Acceleration. Yes sir.
एम्पलीट्यूड वाला मैं ए कैपिटल बनाता हूँ, बनाता हूँ कि नहीं बनाता?
Yes sir.
हाँ, इसलिए तो ए का मतलब है एक्सेलरेशन, क्या है ए का मतलब?
Acceleration.
Acceleration, upon Y का मतलब है डिस्प्लेसमेंट, Y का मतलब क्या है?
displacement displacement
displacement, समझ गए ना।
Yes sir.
तो टी का फॉर्मूला, टाइम पीरियड का फॉर्मूला हमारे पास आ चुका है, T is equals to two pi under root, ऊपर क्या रहता है ए फॉर एप्पल और नीचे होता है डिस्प्लेसमेंट, क्लियर बन जाएगा ना।
Yes.
हाँ,
Sir इसे ऐसे पलट कैसे सकते हैं मतलब इस तरफ पलटेंगे तो इस तरफ भी पलटता है।
इसको पलट कह सकते हैं, तो पलटा ना, ओ ये मैंने गलती करी भाई साहब, thank you so much यार, गलत गलती कर दी, इस तरफ पलटा तो इस तरफ क्यों नहीं पलटा, यहाँ चेंज हो जाएगा, ये तो मैंने बहुत बड़ी मिस्टेक कर दी, ठीक है ना। यहाँ पे ये जो है ये आएगा under root y upon a, ये मैंने इधर पलटा मट मैंने इधर नहीं पलटा, है ना, तो ये मिस्टेक हो गई, मिसप्रिंट भी हो गई, तो ये हो जाएगा under root y upon a.
A
भाई इधर पलटा तो इधर भी तो पलटेगा, इधर under root y upon a, तो यहाँ पे भी नीचे जो आएगा ये हो जाएगा T pi equal to two pi under root y by a, clear है।
yes A
yes sir
तो यहाँ पे ऊपर आएगा डिस्प्लेसमेंट और नीचे आएगा एक्सेलरेशन, ठीक है ना। तो ऊपर क्या वाई क्या है, डिस्प्लेसमेंट, और नीचे क्या है? एक्सेलरेशन। बोलिए आ गया समझ में? सो ऊपर डिस्प्लेसमेंट है, नीचे एक्सेलरेशन है। याद रखिएगा t is equals to two pi under root displacement y upon acceleration a. Clear है ना?
Yes.
So this is done guys, ये हो गया। अब अगली बात करते हैं, फ्रिक्वेंसी निकाल दो इसकी। क्या निकाल दो? फ्रिक्वेंसी। तो बहुत ही सिंपल डेरिवेशन होता है, frequency equal to one upon T, one upon T. तो वन अपॉन टू पाई और आया कितना था? वाई अपॉन ए। कितना आया था? वाई अपॉन ए, यही था ना। तो बस हो गया, क्या होगा? टू पाई नीचे चला जाएगा, वन अपॉन टू पाई और अंडर रूट बन जाएगा ए अपॉन वाई। क्या बन जाएगा?
A upon Y.
ये हो गई frequency of S H M. क्या हो गई ये frequency of S H M. तो आपने देखा आज हमने फ्रिक्वेंसी का डेरिवेशन कर लिया है एस एच एम की, हमने एक्सेलरेशन प्रोड्यूस कर दिया है। ये देखिए यहाँ पे एक्सेलरेशन है, हमने फ्रिक्वेंसी भी कर ली। ये लो भाई साहब, derive the expression for the time period and frequency of the particle executing S H M. तो हमने फ्रिक्वेंसी का डेरिवेशन अभी लाया, टाइम पीरियड का भी लाया, डिस्प्लेसमेंट अपॉन एक्सेलरेशन, ये हो गया एक्सेलरेशन अपॉन डिस्प्लेसमेंट। क्लियर है?
Yes sir.
चलिए चलिए बच्चों, अब देखिए, अब यहाँ पर एक क्वेश्चन आया है, what is, what is simple harmonic motion. अब आया है सिंपल हार्मोनिक मोशन, है ना। Give example of, example, write its characteristics, define simple harmonic motion, ये क्या हुआ करता है। तो अभी देखिए मैंने डिराइव आपको करा है सिंपल हार्मोनिक मोशन की कंडीशन, यहाँ पे डिराइव हुई थी omega is proportional to a, sorry acceleration is proportional to minus y. यही एस एच एम की कंडीशन है। किसकी कंडीशन है? एस एच एम की, कि एक ऐसा मोशन परफॉर्म करो जिसमें जो एक्सेलरेशन है वो डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट है। समझ गए ना? एक आगे जाए तो एक पीछे आए, समझ गए ना? एक्सेलरेशन आगे हो तो डिस्प्लेसमेंट पीछे हो, और एक्सेलरेशन पीछे हो तो डिस्प्लेसमेंट आगे हो। ये कंडीशन जो होती है यही होती है सिंपल हार्मोनिक मोशन। लिखा when a body moves to and fro, to and fro, to and fro तो मैंने बता दिया मीन पोजीशन के, टिंग टोंग टिंग टोंग, याद आ गया ना? When a body moves to and fro about a point in a straight line such that its acceleration is always directly proportional to the displacement and directed towards the mean position. Directed towards the mean position.
Mean position.
समझ गए ना? Directly proportional to the displacement. Acceleration जो है वो प्रोपोर्शनल है किसके? डिस्प्लेसमेंट के। क्लियर है?
Yes sir.
अब मगर directed towards the mean position, acceleration की जो डायरेक्शन है वो किसकी तरफ है?
Mean position.
Mean position की तरफ है ना। Then its motion is called simple harmonic motion. अब आप कहोगे मीन पोजीशन की तरफ कैसे होगी एक्सेलरेशन की डायरेक्शन? तो देखिए जरा, अगर पार्टिकल यूँ जा रहा है, ये देखिए, अगर पार्टिकल का डिस्प्लेसमेंट इधर की तरफ है, ये पार्टिकल यहाँ जा रहा है, बोलिए यहाँ है ना, तो इस पर फोर्स यहाँ लगेगा ना, मतलब एक्सेलरेशन की डायरेक्शन, डायरेक्शन कहाँ पे लग रही है? यहाँ लग रही है। अब यहाँ से पार्टिकल चलो इधर आ रहा था, अब यहाँ चला गया ऊपर, बोलो है ना, तो डिस्प्लेसमेंट इधर आ चुकी है, तब भी बताइए एक्सेलरेशन कहाँ लगेगा? सेंटर की तरफ लगेगा कि नहीं लगेगा? मतलब हर वक्त जो एक्सेलरेशन है वो किस तरफ काम करेगा? मीन पोजीशन की तरफ। तो अगर ऐसी कोई मोशन हो रही है जिसमें हर वक्त एक्सेलरेशन मीन पोजीशन पे लग रहा है, then such a motion is called simple harmonic motion. Example, motion of a body suspended by a spring, motion of simple pendulum, ये दोनों मैंने बताया आपको, क्या चाहे स्प्रिंग का मोशन हो चाहे सिंपल पेंडुलम का मोशन हो, these are the example of simple harmonic motion. Done.
Yes sir.
Example, yes, characteristic of the simple harmonic motion. मैंने पहली लाइन पढ़ाई थी इस चैप्टर में, पीरियोडिक मोशन, यस और नो? तो the motion is periodic, the motion is periodic, the particle move to and fro about the mean, mean position in a straight line.
Yes. Periodic.
जो आपने देखा था एसएचएम में, ये एक मीन पोजीशन था, x equal to y equal to zero, और इसके अबाउट ये मोशन हो रही थी। से यस और नो हो रही थी ना?
Yes sir.
अरे भैया ऊपर प्लस ए था, नीचे Minus ए था।
Yes sir, yes sir.
Yes, the acceleration is directly proportional to the displacement. और क्या बताया, यही तो लिखा है।
Yes sir.
The direction of the acceleration is always toward the mean position, ये भी तो मैंने बताया, चाहे इधर जाओ चाहे इधर जाओ मीन पोजीशन पे एक्ट करेगा। तो ये चारों इंपॉर्टेंट कंडीशन है किसकी, एसएचएम की। किसकी कंडीशन है ये Guys, समझ में आ गया आप लोगों को?
S H M.
Yes sir.
तो ये एसएचएम की कंडीशन हो गई, ये सारी चीज़ें मैंने पढ़ ली हैं। अब आइए मजे की बात करते हैं, एक और क्वेश्चन उठाते हैं मस्त सा यहाँ पर। चलिए अब आप कहीं कहीं पर आपको ये मिल जाएगा सीन, ये मिल जाएगा आपको A sine omega t plus phi. अब आपको कहोगे सर आपने तो ये पढ़ाया नहीं है, आपने तो ये पढ़ाया y equal to A sine omega t, y equal to A sine omega t. अब मैं आपको एक नया टर्म इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ बच्चों, जिसको मैं बोलता हूँ फेज। क्या बोलते हैं?
Phase.
Phase. What is phase? Phase का मतलब सिंपल है एंगल। फेज का मतलब सिंपल है Angle.
Angle.
अब ऐसे समझो भाई, फेज का मतलब ये पार्टिकल है, क्लियर है?
Yes.
ये पार्टिकल जो है ये ओरिजिनल बेस लाइन से, ये लाइन है, ये what is this mean, theta equal to zero, theta equal to zero से कितना एंगल मेंटेन करके चल रहा है।
Zero.
अब ये एंगल बढ़ता जाएगा, जब ये यहाँ पहुंचेगा तो ये एंगल बढ़ता जाएगा, क्लियर है ना? तो इसको बोलते हैं अपन डायनेमिक फेज। क्या बोलते हैं?
Dynamic.
जो टाइम के साथ बदलती है उसको बोलते हैं डायनेमिक फेज। अब इस एंगल को थीटा मान लो, तो मैंने बताया था what is theta, angular angular velocity equal to angular displacement upon time, जितना यहाँ पर लगा। तो आप बोले थीटा इक्वल टू कितना हो गया, omega t. Theta equal to कितना हो गया, Omega T.
Omega.
ये कहलाता है डायनेमिक फेज। क्या कहलाता है बेटा?
Dynamic.
Dynamic phase.
Dynamic phase ये कहलाता है। अब डायनेमिक फेज के अलावा एक और चीज होती है जिसका नाम है इनिशियल फेज। क्या नाम है बेटा?
Initial.
Initial phase, या इसी सॉरी इसको कांस्टेंट फेज बोलेंगे, इनिशियल फेज मत बोलिए, इसको बोलते हैं constant, constant phase, constant phase.
Phase.
अब ऐसा समझो इसको, आपके स्कूल में एक रनिंग हुई, क्या हुई स्कूल में? एक दौड़ प्रतियोगिता हुई।
Running.
सारे बच्चों को बोला गया कि वो अपने अपने सर्कल में घूमेंगे, अपने अपने सर्कल में घूमेंगे। अब ज़्यादा सर्कल तो नहीं बना रहा हूँ मैं, दो सर्कल बना देता हूँ जिससे आप लोगों को कन्फ्यूजन ना क्रिएट हो। भाई साहब बोलिए क्लियर?
Yes.
अपने अपने सर्कल में ये लोग घूमेंगे, ठीक है ना, ये ट्रैक्स बने हुए, अपने अपने ट्रैक में चलोगे बिल्कुल पास पास में। तो सबको बोला गया भैया जितने बच्चे पार्टिसिपेंट हैं वो सारे इस लाइन पे आ जाओ, सारे बच्चों को कोई आपत्ति नहीं थी, क्योंकि इन सब की इनिशियल लाइन एक ही थी, सबके लिए थीटा इक्वल टू कितना था?
Zero.
ज़ीरो। तो जो भी ये मोशन मूव करते तो इन सब के लिए अपनी अपनी वेलोसिटी से, एंगुलर वेलोसिटी के हिसाब से इक्वेशन जनरेट हो जाता हो जाता। मान लो इसकी एंगुलर वेलोसिटी ओमेगा वन है तो इस वाले का इक्वेशन जनरेट होता y equal to A sine omega one T. बोलो जी हाँ है ना। दूसरे वाली की वेलोसिटी अगर ओमेगा टू है तो जनरेट होता y equal to A sine omega two T.
T.
Clear है?
Yes.
अब यहाँ पे तो ठीक है, सबका डायनेमिक फ़ेज़ है, ये थीटा है, क्या सबका ये थीटा। बट एक चीज हुई यहाँ पे, प्रिंसिपल मैडम जी का बेटा था, उन्होंने कहा नहीं नहीं भैया, ये बच्चा यहाँ से दौड़ेगा, तुम सब लोग यहाँ से दौड़ोगे, मगर ये हमारा जो लल्ला है वो यहाँ से दौड़ेगा। इसका हमने ऑलरेडी इसको फेज दे रखा है थर्टी डिग्री का, या थी फाई नॉट बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं इसको?
Five
फाई नॉट. समझ गए ना? क्लियर हो गया?
Yes sir.
तो अब इसकी जो इक्वेशन बनेगी क्या बनेगी? इसकी इक्वेशन जो है टाइम के साथ तो वेरी होगा जब चलेगा ये, मगर हमेशा फाई नॉट आगे रहेगा। तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी देखिए, इसकी इक्वेशन बनेगी y इक्वल टू ए, बोलो हाँ, साइन जो भी भाई साहब की एंगुलर वेलोसिटी होगी, मान लो सबकी ओमेगा है तो इसकी भी कितनी होगी ओमेगा टी, ये तो चलेगा ही, साथ में प्लस फाई नॉट हमेशा जुड़ा ही रहेगा।
Omega.
समझ गए ना? क्योंकि लल्ला को इतने आगे से रख दिया गया था, इतने फाई नॉट से। क्लियर हो गया?
Yes sir.
समझ में आ गया ना? तो ये कहलाता है कांस्टेंट फ़ेज़। क्या कहलाता है? ये डायनेमिक फ़ेज़ जो समय के साथ तुम अपना एंगल बदलोगे, मगर जब ये एक चक्कर कंप्लीट होकर के आएगा तब भी इसमें फाई नॉट जुड़ा ही रहेगा। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
क्लियर हो गया ना? जैसे वही कि रेसिंग वाले गेम में दो कार जो है एक साथ चल रही हैं, और अगर पहली वाली आगे से स्टार्ट हुई थी, फाई नॉट एंगल से इसका एंगल ज़्यादा था, तो, तो खत्म होते समय भी वो आगे ही रहती उतना, क्योंकि उसका इनिशियल फ़ेज़ उसको दे रखा था।
Yes sir.
तो यहाँ पर क्या होता है कि ये जो इक्वेशन दे दी गई है, बोले सर ये कहाँ से आया, तो मैंने कहा ना ये A sine omega T plus phi. फिर कहोगे नहीं नहीं सर वो तो हम सब सब हम सब हम लोग जीरो में स्टार्ट हुए थे, तो नो प्रॉब्लम, फाई बराबर कितना पुट कर दो, जीरो, आकर के आप वहीं पर गिर जाओगे, ए साइन ओमेगा टी, गिरोगे कि नहीं गिरोगे? भाई फाई बराबर जीरो ले लो, और अगर कुछ है तो वो ले लो।
Yes sir.
तो इसलिए इसको मैं बोलता हूँ कंप्लीट इक्वेशन। क्या बोलता हूँ मैं?
Complete.
Complete equation, y equal to A sine omega T plus phi. अब फाई जो भी है स्वादानुसार आप ले लें, जीरो है जीरो है तो स्वागत है, फाई इक्वल टू जीरो है तो आपका इक्वेशन बन जाएगा y equal to A sine omega T. आई बात समझ में ना? इसलिए ये कंप्लीट इक्वेशन वेव का यही बनता है। ठीक है जी।
Yes sir.
तो अब हम अगला सवाल करते हैं, जिस सवाल की तरफ हम भाग रहे थे।
Sir time.
चलिए ठीक है, तो कल आपको करके क्या लाना है मैं आपको बता देता हूं। कल आपको क्वेश्चन नंबर टेन करके लाना है सभी को घर से, क्वेश्चन नंबर टेन करके लाना है। ओके, ये आपको एक्सेलरेशन पूरा करके लाना है। और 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 क्या करके लाएंगे आप इसके बाद? हम्म, ये जितने आपके सामने नीचे क्वेश्चंस दिए गए हैं, ठीक है ना, ये अब आपसे बन जाएँगे, ठीक है ना, स्प्रिंग वाला छोड़ करके। तो ये क्वेश्चंस आपको न्यूमेरिकल लगा करके लाने हैं। डन, ठीक है। बाकी इसको बार बार करिएगा, इसमें से ये डेरिवेशन बहुत ज़्यादा आता है टाइम पीरियड का। और कल हम करेंगे काइनेटिक एनर्जी का डेरिवेशन, इसकी एनर्जी ऑफ एसएचएम। कल हम देखेंगे एनर्जी ऑफ एसएचएम की, एसएचएम में जो एनर्जी होती है वो कितनी होती है, इसकी काइनेटिक एनर्जी देखेंगे, इसकी पोटेंशियल एनर्जी देखेंगे, इसकी टोटल एनर्जी देखेंगे। तीन प्रकार की एनर्जी हम देखेंगे एसएचएम की, कि एसएचएम में कितनी एनर्जी होती है। और हमें इसके अलावा क्या-क्या पढ़ना है इस चैप्टर में, एनर्जी पढ़नी है एसएचएम की। दूसरा हमें पढ़ना है पेंडुलम। क्या पढ़ना है जी?
पेंडुलम।
पेंडुलम का एसएचएम देखेंगे, समझ गए ना। और तीसरा हम पढ़ेंगे स्प्रिंग। क्या पढ़ेंगे?
स्प्रिंग।
स्प्रिंग। बस ये तीनों टॉपिक के साथ हमारा चैप्टर फिनिश हो जाएगा। चलिए तो फिर क्लोज करते हैं आज की क्लास को। Thank you so much.